नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों आज ये फाउंटेन पेन है मेरे पास Airmail और मॉडल नंबर 69। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन सा और क्लासिकल फाउंटेन पेन ये देखने में लगता है और Airmail का फाउंटेन पेन है। कितने सारे मॉडल इनके आते हैं और ये वाला जो फाउंटेन पेन है ये कई सारे कलर्स में आपको मिल जाएगा, सॉलिड कलर्स में मिल जाएगा और मार्बल कलर्स में भी आपको मिल जाता है मार्बल पैटर्न के साथ। कई तरह के मटेरियल में मिल जाता है, जैसे कि ये सिंपल Plastic है, इसी तरह से एक्राइलिक Plastic में भी ये आपको फाउंटेन पेन मिल जाता है। ट्रांसपेरेंट बैरल में भी मिल जाएगा और एबोनाइट में भी ये मटीरियल, एबोनाइट मटीरियल में भी ये फाउंटेन पेन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह का ये फाउंटेन पेन है। और ये देखिए इसकी कैप, कैप के ऊपर जो क्लिप है ये क्रोम कोटेड क्लिप है। पीछे की तरफ ये देखिए इसका जो कोनिकल शेप है ये भी आप क्लियरली देख सकते हैं किस तरह का है ये क्लिप देखिए। और क्लिप के नीचे ये यहाँ पे आपको एक चौड़ा सा बैंड देखने को मिल जाता है, तो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है फाउंटेन पेन। और जो वेट है इस कैप का काफ़ी वेट है, 7.6 ग्राम के लगभग इस कैप का ही वेट है। टोटल जो फाउंटेन पेन का वेट है वो तकरीबन 20.2 ग्राम्स है और जो अनपोस्टेड फाउंटेन पेन है इसका वेट तकरीबन 12.5 ग्राम्स आपको मिल जाता है। ये देखिए बैरल बीच में से थोड़ा सा मोटा है और यहाँ से राउंड शेप आपको पीछे की तरफ से मिल जाती है और सेक्शन लगभग आपका 10-11 एम एम के लगभग का सेक्शन का डाई आपको मिल जाता है। तो पकड़ने में भी काफ़ी इजी और काफ़ी कंफर्टेबल और बैलेंस फाउंटेन पेन ये लगता है। वेट भी काफ़ी मतलब अच्छा वेट है इसका, 12.5 ग्राम के लगभग, ना ज़्यादा भारी है ना ज़्यादा हल्का फाउंटेन पेन ये आपको मिलता है। यहाँ पे आप Nib देख सकते हैं इसका, ये गोल्डन कलर में आपको Nib मिल जाता है। इसके ऊपर एक खूबसूरत सा डिज़ाइन भी आपको देखने को मिल जाएगा, स्पेशल Airmail और टिप्ड फाइन लिखा रहता है। काफ़ी फाइन साइज का Nib आपको इसमें मिलता है ये, और थोड़ा सा Scratchy Nib रहता है, ज़रूर रहता है, लेकिन ये आपके लक के ऊपर है कि आपको स्मूथ मिलता है कि Scratchy मिलता है। मोस्ट ऑफ द टाइम ये थोड़ा सा Scratchy Nib आपको ज़रूर लगने वाला है। काफ़ी फीडबैक इस Nib में आपको मिलता है। ये देखिए फीड, फीड इसकी सिंपल है, ये यहाँ पे आप दिखाता हूँ मैं, सिंपल सी फीड आपको यहाँ पे मिलेगी ये। और इसके साथ प्रॉब्लम क्या रहता है कि कई बार यहाँ पे अगर मैं इसको ऐसे करूँ, इसमें ink डला हुआ है तो ink का बर्पिंग के चांसेस आपको इस फाउंटेन पेन में मिलते हैं। जो Airmail के फाउंटेन पेन है किसी में भी ink कंट्रोल सिस्टम नहीं है, फीड आपको सिंपल मिलती है, तो कभी भी लीकेज स्टार्ट हो जाता है, कभी भी इसमें बर्पिंग स्टार्ट हो जाती है। ये थोड़ा सा प्रॉब्लम इन फाउंटेन पेन में रहती है। हालांकि आई ड्रॉपर फाउंटेन पेन है और मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ।
यहाँ से ये ओपन हो जाता है। देखिए काफ़ी अच्छी मतलब लीकेज प्रूफ तो ज़रूर रहती है इसकी चूड़ियाँ यहाँ पे। और ये थोड़ा सा क्वालिटी कंट्रोल का प्रॉब्लम है। देखिए कितनी फीड पीछे की तरफ निकली हुई है, इस पर ध्यान नहीं दिया गया, काटी भी बिल्कुल स्मूथली कटिंग नहीं है। तो ये थोड़ा सा Airmail को ध्यान रखना चाहिए कि थोड़ा सा क्वालिटी कंट्रोल तो करें। इस फाउंटेन पेन का प्राइस लगभग 600 के लगभग आपको मिल जाएगा मार्केट के अंदर, तो आप इसको बाई कर सकते हैं। ink भरने के लिए आप इस तरह का आई ड्रॉपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ink लेकर के इसके बैरल में आप भर सकते हैं। तो ये आपको एक इस तरह का बाई ज़रूर करना पड़ेगा eye dropper. Eye dropper fountain pen है तो। अब ink भरने के बाद इसका एक राइटिंग सैंपल ले लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों राइटिंग करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इस तरह की इसकी राइटिंग आती है और काफ़ी फाइन राइटिंग आपको इसकी मिलने वाली है। नीचे देखिए आप लाइन की थिकनेस आपको पता चल जाएगी, काफ़ी फाइन निब ये होते हैं। यहाँ पे देखिए खूबसूरत सा निब होता है और काफ़ी फाइन रहता है, लेकिन थोड़ा सा Scratchy ज़रूर रहेगा। लेकिन राइटिंग बड़ी सुंदर सी आती है, काफ़ी कंट्रोल राइटिंग आती है, क्योंकि Scratchy है थोड़ा सा आपको कंट्रोल वे में ही चलता है, तो इसलिए एक बहुत ही बेहतरीन सी राइटिंग आपको इस फाउंटेन पेन से मिलती है। और पीछे की तरफ देखिए ये भी एक खूबसूरती है इसकी, क्योंकि ink जो है बहुत ज़्यादा नहीं आती है निकल के। तो यहाँ पे देखिए कोई आपको इसमें ब्लीडिंग के साइन नहीं पीछे की तरफ मिलने वाले हैं। ये एक फाउंटेन पेन का थोड़ा सा फ़ायदा इसमें मिलता है। लेकिन अगर बात की जाए, अगर आपको बिल्कुल अल्टीमेट स्मूथ चाहिए तो ये फाउंटेन पेन आपके लिए नहीं है। अगर आप थोड़ा सा फीडबैक कंट्रोल कर सकते हैं तभी ये फाउंटेन पेन आपके लिए सूट करेगा। और दूसरा, इसमें ink लीकेज या बर्पिंग का भी प्रॉब्लम कई बार आपको मिल सकता है। ये भी एक थोड़ी सी इस फाउंटेन पेन की प्रॉब्लम आपको देखने में मिल सकती है। तो दोस्तों छः सौ रुपये में लगभग लगभग ये fountain pen okay fountain pen है। इस रेंज में आपको और भी फाउंटेन पेन मिल जाएंगे और तो मेरे हिसाब से आप इसको बाई कर सकते हैं अगर आपको एक आई ड्रॉपर फाउंटेन पेन चाहिए। लेकिन केयरफुल आपको ज़रूर रहना पड़ेगा और इसका ink का बर्पिंग का प्रॉब्लम आपको हो सकता है कि फ्यूचर में देखना पड़े। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो लेकर के आता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।